हेलो दोस्तों क्या हाल चाल और हम भी हो रखे हैं ठंड से बेहाल टेमप्रेचर माइनस 3 डिगरी में बना हुआ है तो दोस्तों इस time है हम मनाली और यहां से अभ हमको निकलना है कसोल के लिए तो हमको देखनी होगी टैकसी तो आइजये चलो देखते हैं टैकसी जो हमारे मनाली आने का जो प्रोग्राम बना था वो यहां पर अटल टरनल बगेरा हैं उनको देखने के लिए पर बरबारी ज्यादा हो रखी है तो वह सब रास्ते बंद हो रखे हैं तो वहां पर हम पहुच नहीं सकते तो अब हमारा यहां से सब प्लान कैंसिल हो चुका है और यहां से अब हमारा प्लान जो है जाने का वो कसोल के लिए है और कसोल से फिर हम निकलेंगे माड़ागाओं के लिए आपने माड़ागाओं का नाम सुना होगा काफी खुब सूरत है तो आईए चलो देखते हैं यहां से टैक्सी हमको कितने रुपए में मिलती है और उसके बाद हम यहां से निकलते हैं कसोल के लिए तो बने रही है आप वीडियो पर काफी इंज़ाए आपको आने वाला है आगे चल कर वीडियो में रोड पर जो आपको दीख रही है यह हाड बरफ है जो गाड़ी के चलने से टारों से काफी हाड हो चुकी है यह इस तरीखे की बरफ हो चुकी है जैसे आपने पुराने गलेशर देखे होंगे जैसे गोमुक जहां से गंगाजी निकलती है उनके उपर जो ग्लेशर होते हैं पुराने वो इस तरीके के हाड ग्लेशर होते हैं क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यू टैक्सी बगएरा आबस बगएरा आती जाती रहती है तो उनके टाइट से जो है ना काफी हाड हो चुकी है पूरी रोड पर बरफ जमी होई नहीं है कहीं कहीं यह बरफ जमी होई है जो काफी हाड है और यह फरवरी मार्ज के महिने में गर्मी के बाद पिंग लेगी तब तक यह ऐसे ही बनी रहेगी और काफी खुबसूरत मोसम हो रखा है आप देख रहे हूँ आस्वान में बादल चाहे हुए है जो काफी खुबसूरती बढ़ा रहे हैं मनाली के वैदर का और काफी जबरदस्त व्यू बनाते हैं इसलिए ये मनाली को यहाँ पर जाना जाता है क्योंकि यहाँ पर हर घंटे में मोसम चेंज होता रहता है और काफी खुबसूरत व्यू यहाँ पर हर दो घंटे बाद बदलता रहता है और बनता रहता है तो आईए दोस्तों चलते हैं आगे की ओर और देखते हैं टैक्सी वाले भाई को क्योंकि उसने हमें बोला था कि वो हमको आगे मिलने वाला है तो दोस्तों यहां से हम जाने वाले हैं कसोल और कसोल से 30 से 35 किलो मिटर चलने के बाद आता है मनाला गाउं के लिए ट्रेक जहां से ट्रेकिंग करकर मनाला गाउं जाया जाता है पर यहां पर आपको एक ध्यान रखना है आप कभी भी यहां घूमने के लिए आते हैं तो यहां पर कुछ अजीब और गरीब नियम है जो आपको जरूर जान लेने चाहिए आप जब भी माना गाओं यानी मनाला गाओं जाते हैं तो वहाँ पर आप किसी भी चीज को वहाँ के मंदर, टैंपल जो भी बने हुए हैं उनको आपको नहीं चूना है अगर आप मंदर को किसी भूलबस चून लेते हैं तो यहाँ पर आपको लगने वाला है डारेक्ट दो हजार से पांच हजार रुपए का जुर्माना तो इसलिए आप मंदरों से यहाँ के रहे दूर और जो यहाँ के लोग बाग हैं उनको भी आपको नहीं चूना गूमने के लिए आपको कोई मनाई नहीं है आप यहाँ से अराम से इस गाउं से गुजड़ सकते हो इस गाउं में घूम सकते हो पर आपको कुछ चूना नहीं है यह तो अलग-अलग सिटी है और दोनों काफी खुबसूरत है पर इन में काफी अंतर है पर इन दोनों का नाम अधिक तर आपने देखा होगा एक इसाथ लिया जाता है तो दोस्तों यहाँ से अब हम निकल चुके हैं कसोल के लिए और आप देख रहे होंगे यह गाड़ी वाले भाई है इन से हम बात कर रहे हैं क्योंकि यहाँ गाड़ी के रेट बड़े हाई फाई बताते हैं तो आप जब भी हाँ मनाली या कुलू आते हैं तो आप किसी भी एक टैक्सी वाले से बात करकर कहीं भी न जाएं आप यहाँ पर पूरी जाँच परताल कम से कम जादा भी नहीं तो दस-पांच टैक्सी वालों से रेट मालूम करें कसोल जाने के लिए कहीं भी आप जाते हैं तो कम बढ़ती आपको रेट हो सकते हैं क्योंकि जब हमने पहली बार पूछा तो यहाँ पर तीन हजार उपए से लेकर साड़े तीन हजार चारजार उपए तक बताए और लास्ट में हम को यहाँ पर दो हजार उपए में टैक्सी मिल गए तो यह सब जब हमने जानकारी ली बार बार उनकरी दूर होगा यहां से क्यों भाई साब जaking दूर होगा यहां से यह इतने पैसो में एक हंटा लगा है एक हंटा लगा है देड़ गंटा मतलब किलो मिट्र में इतना होगा यहां पिचासी होटल बगरा में आप जाते हैं अच्छा एक बात तो बता हूँ जिस कसोल है इसा कसोल के पास माणा माणा भी पड़ता है क्या तो बीच में कोई जग हा मैं जो है वो कसोली है सही बोल रहा है हम है जा अए जब ंग फास्द के नास्ता बास्टा वोधा ख सरह crochet बहा है अब सब फखगा है अब फिछे हैं फश सब्सक्रूंडबरा दे पढूंगे हैं जब बरफ पढम्टिती अच्छी बरफ़बबर बारी हुई है हिच्तित इतले सागते हागा है